Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग बीजगणित algebra में इस प्रकार के सवालों को हल करना सीखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सकें। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है, यदि x प्लस एक बट्टा x बराबर पाँच तो x स्क्वायर प्लस एक बट्टा x स्क्वायर का मान ज्ञात करें। यानी हमें यहाँ x प्लस एक बट्टा x बराबर पाँच दिया है और हमें मान निकालना है x स्क्वायर प्लस एक बट्टा x स्क्वायर का। तो दोस्तों इसे हल करने से पहले आपको ये तीन फार्मूला ज़रूर याद होना चाहिए। पहला फार्मूला है दोस्तों A square plus B square बराबर ये होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B या ए माइनस बी का whole square plus two A B. यानी A square plus B square का दो फार्मूला होता है, एक होता है प्लस वाला और दूसरा होता है माइनस वाला। अगर हमें यहाँ प्लस में मान दिया है तो प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे, A plus B whole square minus two A B वाला फार्मूला लगाएंगे। और हमें यहाँ माइनस में मान दिया है तो हम A minus B whole square plus two A B वाला फार्मूला लगाएंगे। दूसरा फार्मूला है दोस्तों A cube plus B cube, तो ये बराबर होता है ए प्लस बी गुने A square minus A B plus B square. और तीसरा फार्मूला है दोस्तों A cube minus B cube, तो ये बराबर होता है ए माइनस बी गुने ए स्क्वायर प्लस ए गुने बी प्लस बी स्क्वायर। तो हम इसी तीन फार्मूला के आधार पर इन सभी सवालों को हल करेंगे। तो आपको ये तीनों फार्मूला ज़रूर याद होना चाहिए। तो चलिए अब हम क्वेश्चन को हल करते हैं। तो हमें यहाँ x प्लस एक बट्टा x बराबर पाँच दिया है और हमें मान निकालना है दोस्तों x स्क्वायर प्लस एक बट्टा x स्क्वायर का। तो इसे हम यहाँ लिख लेते हैं, हमें मान निकालना है एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देखिए, ये जो एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर है ना, इसे हम A square plus B square के फार्मूला के रूप में लिखेंगे। यानी ए की जगह हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और हम लिखेंगे प्लस बी स्क्वायर, तो बी की जगह दोस्तों हम लिखेंगे एक बट्टा एक्स का होल स्क्वायर।
तो देखिए अब ये a square plus b square के रूप में है, तो अब हम यहाँ आसानी से a square plus b square का फार्मूला लगा सकते हैं। एक का स्क्वायर करेंगे एक होगा, x का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर होगा। तो दोस्तों a square plus b square का दो फार्मूला होता है, तो हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे? तो हमें यहाँ प्लस में मान दिया है तो प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे, यानी a plus b whole square minus two a b वाला फार्मूला लगाएंगे। तो ए की जगह x है तो हम लिखेंगे x, और b की जगह एक बट्टा x है तो हम लिखेंगे x प्लस एक बट्टा x ए प्लस बी। अब इसका स्क्वायर कर देंगे। फिर दोस्तों हम क्या लिखेंगे, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए की जगह x है और b की जगह एक बट्टा x है। अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ है x प्लस एक बट्टा x का होल स्क्वायर, तो हमें x प्लस एक बट्टा x बराबर पाँच दिया है, तो हम इसकी जगह अब पाँच लिखेंगे। पाँच हो गया और ये स्क्वायर है तो हम इसका होल स्क्वायर लिख देंगे, पाँच का होल स्क्वायर। अब यहाँ देखिए माइनस टू, इस x से हम x को कैंसिल कर सकते हैं भाग में, तो दो को एक से गुना करेंगे दोस्तों क्या होगा, दो। ठीक है, तो इतना हो गया इसे हल करने पर। अब हम क्या करेंगे, पाँच का स्क्वायर करेंगे, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस और ये माइनस दो, तो पच्चीस में से दो माइनस करेंगे तेईस। तो दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का मान हो गया तेईस। तो इस प्रकार हम इसे हल करेंगे फार्मूला से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो है, यदि x माइनस एक बट्टा x बराबर तीन तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर का मान ज्ञात करें। तो हम यहाँ लिखेंगे दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर बराबर, यहाँ ध्यान दीजिए हमें यहाँ माइनस में मान दिया है, तो हम यहाँ a square plus b square का माइनस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो हम इसे a square plus b square के रूप में लिख लेते हैं। तो ए की जगह दोस्तों हो जाएगा x का होल स्क्वायर प्लस बी की जगह एक बट्टा x का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम यहाँ आसानी से a square plus b square का फार्मूला लगा सकते हैं। तो इसका फार्मूला दो होता है, तो हमें यहाँ माइनस में मान दिया है, इसीलिए हम माइनस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो ए की जगह x है और b की जगह एक बट्टा x है, तो हम लिखेंगे a माइनस बी का होल स्क्वायर। तो a की जगह x है और माइनस बी की जगह एक बट्टा x है, तो हम इसका होल स्क्वायर लिखेंगे। अब लिखेंगे दोस्तों हम प्लस टू ए की जगह x और b की जगह एक बट्टा x।
अब इसे हम हल कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ हमें x माइनस एक बट्टा x का मान दिया है कितना, तीन, तो हम यहाँ लिखेंगे तीन और इसका स्क्वायर कर देंगे। यहाँ स्क्वायर है तो हम इसका स्क्वायर करेंगे प्लस टू, यहाँ से x और ये x कट जाएगा भाग में, तो दो को एक से गुना करेंगे दो होगा, तो तीन का स्क्वायर करेंगे दोस्तों क्या होगा नौ और ये प्लस दो, तो दोस्तों नौ प्लस दो ग्यारह, तो ग्यारह हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है, यदि x प्लस एक बट्टा x बराबर छः तो x क्यूब प्लस एक बट्टा x क्यूब का मान ज्ञात करें। तो यहाँ हम दोस्तों a cube plus b cube का फार्मूला लगाएंगे। तो पहले हम इसे लिख लेते हैं, हमें मान निकालना है एक्स क्यूब प्लस एक बट्टा एक्स क्यूब का। ठीक है। तो a cube plus b cube का फार्मूला होता है दोस्तों ए प्लस बी गुने a square minus a b plus b square. तो इसी फार्मूला को हम यहाँ लिख लेते हैं। तो हम लिखेंगे ए प्लस बी, तो ए की जगह x है और बी की जगह दोस्तों एक बट्टा x है, तो हम लिखेंगे x प्लस एक बट्टा x, ए प्लस बी। अब हम लिखेंगे ए स्क्वायर, तो ए की जगह दोस्तों x है तो हम लिखेंगे x का होल स्क्वायर। अब लिखेंगे माइनस ए बी, तो ए की जगह x है और बी की जगह एक बट्टा x है। अब लिखेंगे प्लस बी स्क्वायर, तो बी की जगह एक बट्टा एक्स है तो हम लिखेंगे एक बट्टा एक्स का whole square. A plus b गुने ए स्क्वायर माइनस ए गुने बी प्लस बी स्क्वायर। अब हम इसे हल कर लेते हैं। तो हम लिखेंगे यहाँ x प्लस एक बट्टा एक्स। अब यहाँ देखिए ब्रैकेट में हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर और प्लस एक बट्टा एक्स स्क्वायर को एक साथ लिख लेते हैं। हम लिखेंगे यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स का होल स्क्वायर। अब यहाँ देखिए हम इस x से इस x को कैंसिल कर सकते हैं भाग में, तो यहाँ क्या बाकी हो जाएगा माइनस एक, तो हम यहाँ लिख लेते हैं लास्ट में माइनस एक। ठीक है। अब देखिए हम लिखेंगे यहाँ x प्लस एक बट्टा x गुने, यहाँ देखिए ब्रैकेट में यहाँ हम अब a square plus b square का फार्मूला लगाएंगे। तो इसका दो फार्मूला होता है। तो दोस्तों यहाँ भी सेम कॉन्सेप्ट है कि अगर हमें यहाँ प्लस में मान दिया है तो प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे, तो हमें प्लस में मान दिया है तो हम प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो प्लस में दोस्तों फार्मूला होता है इसका ए प्लस बी का whole square minus two a b. तो ए की जगह x है और बी की जगह एक बट्टा एक्स है, तो हम लिखेंगे x प्लस एक बट्टा एक्स का होल स्क्वायर। अब लिखेंगे माइनस टू, ए की जगह x, बी की जगह एक बट्टा एक्स है और ये माइनस एक, ठीक है। हमने यहाँ a square plus b square का फार्मूला लगा दिया। अब लिखेंगे दोस्तों हम यहाँ x प्लस एक बट्टा एक्स गुने, अब यहाँ देखिए ब्रैकेट में हम लिखेंगे x प्लस एक बट्टा एक्स का होल स्क्वायर माइनस, हम इस x से इस x को कैंसिल कर सकते हैं, तो दो को एक से गुना करेंगे दो और ये माइनस एक। अब दोस्तों हम यहाँ क्या करेंगे, x प्लस एक बट्टा एक्स की जगह छः रखेंगे, क्योंकि हमें यहाँ छः मान दिया है x प्लस एक बट्टा एक्स बराबर, तो हम यहाँ लिखेंगे दोस्तों छः और ब्रैकेट में भी दोस्तों हम यहाँ x प्लस एक बट्टा एक्स की जगह लिखेंगे छः और यहाँ हो जाएगा इसका स्क्वायर माइनस, यहाँ माइनस दो माइनस एक है तो माइनस प्लस माइनस चिन्ह माइनस का, तो चिन्ह माइनस का हो गया। अब हम दो और एक को जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा तीन और ये कोष्ठक। अब दोस्तों हम लिखेंगे छः गुने, यहाँ देखिए छः का स्क्वायर माइनस तीन, तो छः का स्क्वायर दोस्तों कितना होता है छत्तीस, और छत्तीस में से तीन माइनस करेंगे कितना होगा तैंतीस, तो हम यहाँ लिख लेते हैं तैंतीस। छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस और छत्तीस में से तीन माइनस करेंगे तैंतीस। अब हम छः और तैंतीस को गुना कर लेते हैं, तो तैंतीस को छः से गुना करेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा एक सौ अंठानवे। तो एक्स क्यूब प्लस एक बट्टा एक्स क्यूब का मान हो जाएगा एक सौ अंठानवे। तो इस प्रकार हम इसका मान निकालेंगे a cube plus b cube के फार्मूला के मदद से। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार है, यदि x माइनस एक बट्टा एक्स बराबर चार तो एक्स क्यूब माइनस एक बट्टा एक्स क्यूब का मान ज्ञात करें। अब हम यहाँ एक्स क्यूब माइनस एक बट्टा एक्स क्यूब का मान निकालेंगे, तो हम इसे यहाँ लिख लेते हैं एक्स क्यूब माइनस एक बट्टा एक्स क्यूब।
तो यहाँ भी दोस्तों हम a cube minus b cube का फार्मूला लगाएंगे। ए की जगह x है और b की जगह एक बट्टा x है, तो a cube minus b cube का फार्मूला होता है ए माइनस बी गुने a square plus a b plus b square. तो हम लिखेंगे ए माइनस बी, तो ए की जगह x है और b की जगह एक बट्टा x है, तो हम लिखेंगे यहाँ एक बट्टा x। अब हम लिखेंगे ए स्क्वायर, तो ए की जगह x है तो हम लिखेंगे x का whole square plus a b, तो ए की जगह x हो जाएगा और b की जगह एक बट्टा x। अब लिखेंगे हम प्लस बी स्क्वायर यानी एक बट्टा x का होल स्क्वायर। ठीक है, तो अब हम इसे हल कर लेते हैं। हम लिखेंगे x माइनस एक बट्टा x गुने, यहाँ भी हम क्या करेंगे कोष्टक में इसे और इसे एक साथ लिख लेते हैं ताकि हम यहाँ a square plus b square का फार्मूला लगाएंगे। तो हम यहाँ लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस एक बट्टा एक्स का होल स्क्वायर। तो यहाँ से हम इस x को कैंसिल कर सकते हैं, तो यहाँ बाकी हो जाएगा प्लस एक, तो हम यहाँ लिख लेते हैं लास्ट में प्लस एक को। तो हम इसे और हल कर लेते हैं। हम लिखेंगे x माइनस एक बट्टा x गुने, अब यहाँ देखिए कोष्टक में हम a square plus b square का फार्मूला लगाएंगे, तो हमें यहाँ माइनस में मान दिया है तो माइनस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो a square plus b square का फार्मूला होता है माइनस में ए माइनस बी का whole square plus two a b. ठीक है, तो हम यहाँ लिखेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए की जगह x है और बी की जगह एक बट्टा x है, तो हम x प्लस एक बट्टा x का होल स्क्वायर लिखेंगे। सॉरी यहाँ माइनस होगा, x माइनस एक बट्टा x का होल स्क्वायर लिखेंगे और प्लस में टू ए की जगह x और b की जगह एक बट्टा x है और ये प्लस एक। ठीक है, हमें माइनस में मान दिया है इसीलिए हम माइनस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो हमने यहाँ लिख दिया x माइनस एक बट्टा x का whole square plus two a b. ठीक है, तो हम यहाँ लिख लेते हैं x माइनस एक बट्टा x ब्रैकेट में x माइनस एक बट्टा x का होल स्क्वायर प्लस x से हम x को कैंसिल कर सकते हैं, तो दो को एक से गुना करेंगे दो और ये प्लस एक कितना होगा दोस्तों तीन, तो हम यहाँ लिख लेते हैं तीन। अब हम यहाँ x माइनस एक बट्टा x की जगह दोस्तों चार लिखेंगे, हमें यहाँ चार दिया है तो चार लिखेंगे, तो ये हो जाएगा चार कोष्टक में, यहाँ भी हम चार रखेंगे तो चार का स्क्वायर हो जाएगा और ये प्लस तीन।
तो ये हो जाएगा चार गुने चार का स्क्वायर करेंगे सोलह और सोलह में तीन प्लस करेंगे कितना होगा दोस्तों उन्नीस। तो हम यहाँ लिख लेते हैं उन्नीस। तो चार को उन्नीस से गुना करेंगे दोस्तों कितना होगा छिहत्तर, उन्नीस चौका छिहत्तर। तो एक्स क्यूब माइनस एक बट्टा एक्स क्यूब का मान हो गया दोस्तों छिहत्तर। तो इस प्रकार हम इसे हल करेंगे। हमें यहाँ माइनस में मान दिया था, इसीलिए हमने यहाँ A square plus B square का फार्मूला माइनस वाला लगा दिया, ठीक है।